स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल में, जिसमें हम आज बात करने वाले हैं Cmsed course के बारे में। दोस्तों Cmsed course के ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं, इसके कॉलेजेस के ऊपर, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैं बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कुछ पॉइंट्स के बारे में। आज मैं आपको Cmsed के कुछ पॉइंट बताने वाला हूँ जो हर एक स्टूडेंट को पता होनी चाहिए एडमिशन लेने से पहले, और अगर वो पढ़ रहा है तो भी उसको पता होनी चाहिए, ताकि वो आन Cmsed करने के बाद कोई गलती ना कर बैठे या Cmsed में एडमिशन लेने से पहले कोई गलती कर ना बैठे। तो दोस्तों आज हम पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहता कि Cmsed बेकार कोर्स है, लेकिन जो दो पॉइंट है अगर आप उसके अंदर आते हैं तो आपको Cmsed course नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों देखते हैं वो दो पॉइंट कौन से हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करते हैं, साथ ही उस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पहले पॉइंट की। पहला पॉइंट यहाँ पर कॉलेज के ऊपर है। काफ़ी सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि जब वो एक कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं और वहाँ से Cmsed कर लेते हैं, Cmsed करने के बाद जब वहाँ से रजिस्ट्रेशन उनको नहीं मिल पाता है तो वो फिर से एक अच्छे कॉलेज से Cmsed करते हैं। तो दोस्तों किसी भी फेक कॉलेज में एडमिशन बिल्कुल भी मत लीजिएगा, पहले पता कर लीजिएगा कि ये कॉलेज अच्छा है, यहाँ से Cmsed के लिए रजिस्ट्रेशन होता है या नहीं होता है। वरना अगर आपको कोई ऐसा कॉलेज नहीं मिलता है तो आप हमारी वीडियो देख सकते हैं, जहाँ पर मैंने काफ़ी अच्छे कॉलेजेस के बारे में बताया है Cmsed के। अच्छे टीचर और पढ़ाई वाले कॉलेज। दोस्तों यहाँ पर इसका क्या है कि जो Cmsed course है इसमें थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, तो इस पर कम से कम आपको ऐसी जगह एडमिशन लेता है जहाँ पर आपके अच्छे टीचर्स हो, जहाँ पर आपको समझाया जाए कि Cmsed में कितनी ड्रग आप यूज़ कर सकते हैं, कहाँ क्या आप अपना जो प्राइमरी हेल्थ केयर है कहाँ खोल सकते हैं। तो ये सारी बातें आपको एक समझाने वाले जो अच्छे टीचर्स होते हैं आपको वहाँ पर एडमिशन लेना है। और पढ़ाई, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो Cmsed कर तो लेते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि हमें कितनी ड्रग यूज़ करनी है, हमारे हमें क्या पढ़ाया गया है, हमें कैसे बात करनी है पेशेंट से। तो ये सारी बातें भी आपको ध्यान देनी है। ऐसे कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। आप वहाँ के सीनियर से पूछ सकते हैं, जो वहाँ के सीनियर्स होते हैं आप वहाँ से पूछ सकते हैं कि कैसा इनका कॉलेज का हाल है, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। दूसरा है पेशेंट को संभालना। दोस्तों कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको पेशेंट का संभालना भी आपको करवाया जाता है, हम आपको पेशेंट भी दिखाए जाते हैं, उनको हैंडल करना, उनसे बात करना आपको सिखाया जाता है। तो दोस्तों इस बात पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है आपको, क्योंकि आप Cmsed course कर रहे हैं, आपको इसमें बहुत ज़्यादा सतर्क रहना होगा, क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कभी-कभी उंगली उठ जाती है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल इन तीनों बातों का आपको ध्यान रखना है और जहाँ पर फीस भी अच्छी हो आपको ऐसे कॉलेज में एडमिशन लेना है। कॉलेज की आप हमारी वीडियो देख सकते हैं, आपको वहाँ पर अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे।
कम जानकारी या फिर अधूरी जानकारी लेकर जो बच्चे Cmsed में एडमिशन ले लेते हैं उसके बाद पछताते हैं। तो हम उसकी कुछ बातें कर लेते हैं यहाँ पर कि उनके सबके मन में ये डाउट रहता है कि क्या नाम के आगे लगेगा Doctor. तो मैं दोस्तों यहाँ पर साफ कह दूँ, बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपके नाम के आगे Doctor. जो बच्चे अपने नाम के आगे Doctor लगाने की सोच रहे हैं या फिर उसी नाम के आगे Doctor लगाने के लिए ये कोर्स कर रहे हैं तो वो कोर्स बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप अपने नाम के आगे Doctor लगाते हैं तो आपके ऊपर कोई भी कार्रवाई हो सकती है। जैसे कि आप देखते भी होंगे कि झोला छाप अपने नाम के आगे Doctor लगा लेते हैं, लेकिन वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि वो बिना किसी परमिशन के Doctor अपने नाम के आगे Doctor भी लगा रहे हैं और दवाइयाँ भी दे रहे हैं। वो उसके बाद आता है किसी आपके किसी डॉक्यूमेंट वगैरह पर Doctor नहीं लिखा हुआ होगा, क्योंकि आपको अगर किस काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये होता है कि जब आपके जब डिप्लोमा आता है आपके पास, जब डॉक्यूमेंट आते हैं तो उसके ऊपर आपका नाम और आप उसके आगे Doctor लगा होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। दोस्तों अगर आप इन अगर आप Doctor लगाने की इसमें आप सोच रहे हैं कि आप Doctor बन जाएंगे, आपके नाम के आगे Doctor लग जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, वो बात अलग है कि कुछ आपको अलग से Doctor कहें, आने जाने वाले लोग आपको Doctor कहते हैं, तो वो बात अलग है। दोस्तों आप बात करते हैं दूसरे डाउट की, Cmsed करने के बाद हॉस्पिटल खोल सकते हैं, तो बिल्कुल भी नहीं खोल सकते हैं। ना ही आप क्लिनिक खोल सकते हैं, ना ही नर्सिंग होम खोल सकते हैं, ना ही मेडिकल शॉप खोल सकते हैं और ना ही हॉस्पिटल खोल सकते हैं। दोस्तों ये वहम तो बिल्कुल भी निकाल दीजिएगा अपने मन से कि आप कोई हॉस्पिटल खोलेंगे Cmsed करने के बाद। आप अपने जो सोच रहे हैं वो Cmsed बिल्कुल भी नहीं है। उसके लिए आपको किसी बढ़िया मेडिकल कोर्स में ही आपको एडमिशन लेना होगा। जब ये सब नहीं कर सकते हैं तो आप कर क्या सकते हैं? दोस्तों आप अपना प्राइमरी हेल्थ केयर खोल सकते हैं, जहाँ पर आप लोग वगैरह को आप वहाँ पर फर्स्ट एड दे सकते हैं। और ये भी इसके अंदर रहता है कि आप जो चाहे वो दवाई नहीं दे सकते हैं, आपके कुछ बयालीस दवाइयाँ आपको दी जाती हैं। अगर आप अपनी तरफ से कोई दवाई वगैरह देते हैं और आप पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर कोई केस भी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे केसेस में सुनने को आता है कि कोई पेशेंट आया और उसने आप आपने उसको एक दवाई दे दी ताकि उसकी सेहत अच्छी हो सके, लेकिन क्या होता है कि उससे अगर उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है और आपका जो जो रजिस्ट्रेशन है वो भी आपका कैंसिल हो सकता है। तो दोस्तों आपको इसमें बिल्कुल भी ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है और ना ही आप कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि आप Cmsed करने के बाद कहीं जाकर अपनी मन मर्जी से अपनी दवाइयाँ चलाएंगे तो दोस्तों ये बिल्कुल भी सही नहीं है, उसके इसके ख़िलाफ़ आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी हो सकती है। तो दोस्तों ये सारी बातें हैं जो आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है। अगर आप ऐसी कुछ सोच लेकर चल रहे हैं कि मुझे ऐसा करके कर Cmsed करने के बाद ये करना है वो करना है, तो दोस्तों ये सारी बातें अपने मन से निकाल दीजिए, क्योंकि Cmsed आपको एक लिमिटेड चीज़ करने के लिए ही की परमिशन आपको देता है।
Cmsed करने के बाद आप कर क्या सकते हैं? कोर्स करने के फ़ायदे। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा रजिस्टर बयालीस एलोपैथिक दवाइयों द्वारा पूरे भारतवर्ष के किसी भी ग्रामीण क्षेत्र में अपने प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में प्राथमिक चिकित्सा कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक और बात मैं आपको बता दूँ कि Cmsed करने के बाद आप सिर्फ एक रूरल एरिया में यानी ग्रामीण क्षेत्र में ही अपना प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर खोल सकते हैं। इसका मतलब Cmsed करने का मतलब ये नहीं है कि आप किसी सिटी, बड़ी सिटी में जाकर अपना क्लिनिक, अपना प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर खोल सकते हैं। तो यही सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। अगर आप इनके अंदर आते हैं तो आपको Cmsed करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप करते हैं फिर आप अपनी मनमानी करते हैं तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। अगर आप हमारी Cmsed की और वीडियो देखना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप हमारे, हमें Instagram पर फॉलो करना चाहते हैं उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और दोस्तों मैं आपको एक और अपने दूसरे चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देख रहा हूँ, प्लीज़ दोस्तों उसको देखिएगा, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि उस पर मैं कॉलेज की वीडियोज़, अच्छे अच्छे कॉलेज उन सब के बारे में मैं वीडियो लाने वाला हूँ। तो दोस्तों उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा।